नमस्कार आपका स्वागत है इंडो डॉटिकल से टेकनोलोजी की नर्सरी में आज जिस जरह पर अभी आप आए हो यह नया एक्सपेरिमेंट है जो पिछले साल हमने केवल एक हजार बनाए थे और हमने वह प्रेम हिमाचल के दिनेश दिनेश प्रेमटा जी को दिए तो दिनेश प्रेमटा जी ने यहां से इंडो डॉटिकल से बारा हजार पौदे करीड़े और उनका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है तो जो पिछले साल उन्होंने यह प्रीमियम ख तो हमने इस बार पांच हजार से ज्यादा पेड़ बनाए अगले साल हम एक लाख पौदे प्रीमियम के बनाने वाले तो यह प्रीमियम की खासियत है कि आप फरवरी मार्च अप्रेल में लगा दो और जुलाई अगस्त में चार या पांच महीने के बाद चार किलो तीन किल जो दाना आप एगी पेड़ से तोड़ लो तो यह एक नई करांती की शुरूआत होगी जो कि आज आप आए हैं तो इसको विटनेस करेंगे इसमें इसमें कोई केमिकल कुमिकल तो नहीं इसमें यह तो बिलकुल विश्य दूरूब से क्लीन प्लांट है इसमें हम इंसेक्त तो यह इतना खाना खीश लेता है जमीन से के एक अठा कर देता है उसके बाद यह पौदा यहां सी यह फैदर शुरू हुए देखिए यह देखिए हम इनको गिनते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा यह बारा और एक तेरा तो दस फैदर से उपर अग अलशालिक हर प्लांट में आपको दिखेंगे इतने बड़े पैदर की लिघी यह अपको इ unknown सणरी अपको इंटली में भी नहीं मिलेघी फ्रांस में भी नहीं मिलेगी नीदरलेंड में नहीं मिलेगी इसलिए हमने उन सब का ज्यायन लेते olan मैं इसको मिशकर के रूप में विक्सित किया है यह किसानों के लिए चमतकार के रूप में होगा लेकिन हमारे लिए पिछले पंदरा सालों का रिसर्च का नतीजा है मैं चाहता हूं कि किसान इसको बड़े स्केल पे अपनाएं और कल को अपनी आये को दुगना नहीं दुगने के आगे जीरो और लगा किसानों को पौदे नहीं जाते हैं यह केवल नर्सरी है यहां से पौदे उखाडे जाते हैं और जिस प्लॉट में आप खड़े होई समय यह हमारा प्रीमियम प्लॉट यह भी बाद में हार्वेस्ट होगा बाकी तो यह सब हार्वेस्ट हो गया करीब यहां पर 25 एकड में और यह जो प्रीमियम प्लॉट है केवल दो एकड में हमारे पास क्राइल किया आप इसमें जो आप शेष्टा देख रहे हो आप जो क्यूंकि आप सब किस्कार कर चुके हैं आप तो आप सीता राम गौड जी है आप आप आए पता बता दीजी अपना मैं जन्पर उतरकाशी स अबिकास खंग नौगों और बाग लगा है यह नहीं टेकनोलोजी का इक अंडारी गाओं में हैं और मैंने दो यूनिट लगाए हैं और दूसरे साल में जै मैंने जैए उससे जैए एक लाक एक आसी हजार का जो है उत्पादन प्राप्त किया है बहुत ही बढ़िया मार्ल महीने के बाग में किया और बहुत-बहुत बढ़ाई आपको और आज आप यहां आए आपका स्वागत है आजार डिमरी जी है आप अजार जी मैं सरुसरकासी जिल्ले के नोगों को भाटिया गाउं से हूं हाँ भाटिया गाउं आपने भी दो यूनिट लगाए थे चार य जो पुराने नहे में जो अंतर दिखाए ना तो एक ही साल में हमें लगा कि जमीन रासवान का फरक भाट बहुत बड़ी बात बदी बात बदी बात बदी बात यह सब चीज आप पूरी तरह से राने ओली जुजमे से नाम इनको इस और आप अग्रसर्प करना चाहते हैं आ मैंने इसके बारे में नर्शे आपके नर्शे की बारे में बहुत कुछ ना मैं देखने के लिए उस तरकासी में आपने जो यूनिट लगाए उनको देखने भी आच्छा तो वहां पर मैंने जब देखा तो मुझे कुछ अलग सा लगाए गया इतनी अच्छी वैराइटी जो हम विदेशी फल खा रहे हैं से विदेशी चिला रहे हैं तो क्यों ना हम अपने इन पहाणूं में इसको उगाए और अपने नव जवान साथियों को रोजगार विदें मैं इसमें जिल्ला पंचयात उपाते हैं सोचमूनी में तो हमारा फर्ज बनता है कि अधिक से जो योग हैं या जो किसान है उसको आगे इंप्लिमेंट करें तो जिसे कि सब रोजगार विमिल जाए और हमारी जो पलायन है सबसे बड़ा मेरा मक्षब है मैं चाहता हूं की पहाणों से पलायन नहों पहाड के दूख पहाड मेरे तो मेरे सबसे बड़ा बहुत ही सब्सक्राइब करता हूं कि चमौली में शेव की क्रांती आपके द्वारा शुरुआत होगी अभी जो यह बगीचा आप देख रहे हैं जो नर्स